हेलो दोस्तों, मेरा यूट्यूब चैनल में आप लोगों का फिर से स्वागत है और मेरा नाम है RAHMUDDIN ANSARI और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Sailor Ansari. तो दोस्तों, Nusi Maritime Academy Goa जनवरी Batch 2024 के लिए Gp Rating और CCMC के एंट्रेंस एग्जाम के लिए फॉर्म आ चुका है और फॉर्म का जो Last date है वो आपका 31 अगस्त 2023 है। तो फॉर्म कैसे फिलअप करना है, आपके लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट होना ज़रूरी है, इस चीज़ें के बारे में हम लोग इसमें पढ़ेंगे और जानेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट है कि यदि मेरा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं या मेरा यूट्यूब चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मैं Merchant Navy से रिलेटेड वीडियो हमेशा इस यूट्यूब चैनल पर लाते रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं और मोबाइल की स्क्रीन पर चलने के बाद हम लोग देखते हैं कि Nusi Maritime Academy Goa का फॉर्म कैसे फिलअप करना है। तो चलिए हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन में आ चुका हूं, यहाँ पर आपको जनरली टाइप कर देना है Nusi Maritime Academy, ठीक है। Nusi Maritime Academy यहाँ पर टाइप करने के बाद नुसी की ये ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगी, Nusi Maritime Academy, ठीक है। इस वाले ऑप्शन पर आपको कर देना है क्लिक, ठीक है। इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपका नोटिस जारी कर दिया गया है और यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया गया है, we do not have any agent, do not approach anyone claiming to giving guaranteed seat. बिल्कुल यही बात मैं कहता हूं कि भाई आप किसी एजेंट के चक्कर में मत पड़ें, आप अपने दम पर एंट्रेंस एग्जाम का प्रिपरेशन करें और एंट्रेंस एग्जाम का प्रिपरेशन करके, इंटरव्यू का प्रिपरेशन करके Nusi Maritime Academy Goa में जाएं, तब आपका फ्यूचर क्या होगा, ब्राइट होगा। फिर अब आप एजेंट के चक्कर में पड़ेंगे, एजेंट बोलेगा ये करवा देंगे वो करवा देंगे, वो आपके सोच के ऊपर है, आपको जाना है तो जाओ। लेकिन मेरा जो ओपिनियन है, मैं अपना ओपिनियन बताता हूँ कि भाई आप एंट्रेंस एग्जाम और इंटरव्यू का प्रिपरेशन कर लें, अपने थ्रू जाएँ। बहुत गरीब गरीब लड़के देहात देहात विलेज एरिया के लड़के गए हैं एग्जाम क्लियर करते, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। दूसरी बात कि यहाँ पर आपको जनरली मेंशन कर दिया गया है, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो STCW course का भी डिटेल इसमें आ गया है, तो वो अभी देखने की काम नहीं है। हम लोग को जो देखना है वो देखना है कि यहाँ पर लिख रहा है click on download for Gp rating and CCMC course application on from January 2024, यानी जनवरी 2024 बैच के लिए आया है और इसका जो Last date है वो 31 अगस्त 2023 है। कहने का मतलब है कि 31 अगस्त 2023 तक आपका फॉर्म जो है वो नूसी हेड ऑफिस में पहुंच जाना चाहिए। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप 31 अगस्त को है तो आप एक दिन पहले भेजिएगा, नहीं, जल्दी से जल्दी अपना मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाइए, जल्दी से जल्दी फॉर्म फिलअप कीजिए और जल्दी से जल्दी इसको क्या कीजिए, स्पीड पोस्ट कर दीजिए, ठीक है। तो अब चलिए इसमें क्या-क्या डिटेल होती है, कैसे कैसे फॉर्म भरना है वो हम आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या करना है, जो डाउनलोड का सेक्शन है वहीं पर इसको क्या करना है, क्लिक करना है। अगर आपको Gp Rating के लिए अप्लाई करना है तो Gp Rating के फॉर्म पर क्लिक कीजिए, अगर आपको CCMC अप्लाई करना है तो CCMC के फॉर्म पर क्लिक कीजिए। तो हम लोग Gp Rating का लिए है तो हम लोग Gp Rating वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा देर वेट करना है, आपका जो डाउनलोड का ऑप्शन है वो आएगा और आपके सामने एक पीडीएफ खुल जाएगी, ठीक है। और पीडीएफ को कैसे फिलअप करना है, उसमें क्या-क्या चीज़ें दी गई हैं, वो सारी जानकारी हम आपको बताते हैं।
तो देखिए भाई, अभी भी मैं आपको यही बात बोल रहा हूँ कि भाई नूसी भी बोल रही है कि भाई हमारा कोई एजेंट नहीं है, आप कोई गारंटेड सीट नहीं दे सकता, आपको अपने बलबूते पर आना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग पीडीएफ क्लिक करते हैं और पीडीएफ क्लिक करने के बाद जो भी सारी इंक्वायरी है उसको पढ़ते हैं, ठीक है। तो नॉर्मली मैं अपना नेट ऑफ कर देता हूँ और चलिए फटाक से हम लोग देखते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर डायरेक्ट दिया गया है नूसी आईटीएफ ट्रांसपोर्ट। देखिए और एक बात याद रख लीजिए, इंडिया का one of the best institute है Nusi Maritime Academy for Gp rating और CCMC कोर्स के लिए। तो अगर आपका इसमें एडमिशन हो गया तो आपका फ्यूचर वैसे ही ब्राइट हो जाएगा। लेकिन भैया बेस्ट इंस्टीट्यूट में, बेस्ट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए बेस्ट प्रिपरेशन भी तो करना पड़ेगा, क्योंकि कंपटीशन टफ होता है। अब देखिए क्या बोल रहा है कि दसवीं पास हैं या बारहवीं पास है या आईटीआई है, बॉयज़ और गर्ल्स दोनों के लिए। आपका बैच जो रहेगा वो जनवरी 2024 में आपकी क्लास शुरू होगी, ठीक है। और ये आपका जो एकेडमी कहाँ है वो गोवा में पड़ता है, ठीक है। यहाँ पर सारी चीज़ें वहाँ पर बताई गई है। जो मेन टॉपिक है मैं बताता हूँ, इंटरव्यू और रिटन टेस्ट आपका क्या होगा, तो syllabus up to tenth standard. अब इसमें भी बहुत सारे लड़के बोलते हैं कि भाई टेंथ स्टैंडर्ड का होता है लेकिन टेंथ स्टैंडर्ड का आता नहीं है। तो देखो उससे हमको मतलब नहीं है, जो इन्होंने मेंशन किया वही बात मैं बताता हूँ और उसी बेस पर मैं लड़कों को बोलता हूँ प्रिपरेशन करने के लिए, ठीक है। और देखिए यहाँ पर इन्होंने क्लियरली मेंशन किया है कि तो last date for receiving, receiving मैंने समझ रहे हो कि उस 31 अगस्त तक आपका फॉर्म जो है वो ऑफिस में आ जाना चाहिए। 31 अगस्त के बाद अगर एक तारीख हुआ, एक सितंबर हुआ तो फॉर्म आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो फॉर्म फटाफट फिलअप करके भेजना शुरू कर दो। Application are invited from the candidate seeking admission in GP rating course January batch 2024, ठीक है। ये सारी इसमें चीज़ें दी गई है, इसको हम लोग इग्नोर करते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। और जो भी चीज़ें हैं यहाँ पर दी गई है आप क्लियरली अच्छा तरीके से पढ़ सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर आप क्लियरली देखो, बहुत लड़कों का कन्फ्यूजन था, बहुत बहुत लड़कों का इसमें कन्फ्यूजन होता था। देखो पहले एजुकेशन क्वालिफिकेशन समझ लो आप, अब ध्यान से समझो, आप टेंथ पास होने चाहिए, ठीक है। आपका ओवरऑल फोर्टी परसेंट होना चाहिए, यानी टेंथ सब्जेक्ट में पूरा मिलाकर चालीस परसेंट, ये नहीं कि हर एक सब्जेक्ट में चालीस, नहीं, ओवरऑल आपका चालीस परसेंट होना चाहिए, ठीक है। और आपका इंग्लिश में चालीस परसेंट होना चाहिए, ये इंग्लिश सेपरेट आपका चालीस परसेंट होना चाहिए, तभी आप इसका फॉर्म क्या कर सकते हो, फिलअप कर सकते हो। एक कंडीशन। दूसरी कंडीशन की मान लीजिए कि आपने टेंथ पास किया, आपका ओवरऑल फोर्टी परसेंट से ज़्यादा है, लेकिन इंग्लिश में बहुत लड़कों का मान लीजिए कि चालीस परसेंट से क्या हो गया है, कम आ गया है, ठीक है। इसका भी कंडीशन है, घबराने की बात नहीं है। आप टेंथ के बाद ट्वेल्थ तो किए होंगे, ट्वेल्थ किए होंगे, ट्वेल्व में मान लीजिए आपका ओवरऑल फोर्टी परसेंट आया है और ट्वेल्व में भी अगर आपका इंग्लिश में फोर्टी परसेंट आया है, तभी भी आप क्या कर सकते हैं, फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, आपको कोई परेशानी नहीं होगी।
मान लीजिए कि यहाँ पर भी आप चलेगा, ठीक है, आपका इसमें भी दिक्कत हुआ तो आप आईटीआई के बेस पर भी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, लेकिन इन दोनों दोनों बेसिस पर आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अगर आपका दोनों में टेंथ और ट्वेल्व कोई भी स्ट्रीम होगा चलेगा, ट्वेल्व आपका साइंस कॉमर्स आर्ट्स से होगा कोई दिक्कत नहीं है, बस आपका इंग्लिश में फोर्टी परसेंट होना चाहिए, ओवरऑल फोर्टी परसेंट होना चाहिए। लेकिन टेंथ सब्जेक्ट में आपका मैथ होना चाहिए, साइंस होना चाहिए और इंग्लिश कंपलसरी है, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। और देखिए नूसी गोवा के लिए स्पेशल रिक्वायरमेंट है, आपकी हाइट एक सौ अंठावन सेंटीमीटर से कम नहीं होनी चाहिए और आपका जो बीएमआई है वो तीस, बीस और तीस के बीच होनी चाहिए, ठीक है। और आप फिजिकली फिट होने चाहिए, सिक्स बाई सिक्स ये दिया गया और आपके पास वैलिड पासपोर्ट होना चाहिए, ठीक है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर बता दी गई है, ठीक है। अब देखिए रिटन टेस्ट के बारे में यहीं पर लड़के बहुत सारे मेरे को कमेंट करते हैं कि भैया ये सारी चीज़ें थोड़े मेरे को कन्फ्यूजन है। देखो मैं अभी बोलता हूँ, अगर आप टेंथ बेस का मैथ साइंस इंग्लिश का प्रिपरेशन कर लेते हो तो आपका कंप्लीट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। आपका जो एग्ज़ाम का सेंटर और इंटरव्यू होगा, दो जगह एग्ज़ाम कंडक्ट होगा, एक मुंबई में और एक गोवा में। कहने का मतलब है मुंबई या गोवा, तो अधिकतर गोवा में ही कंडक्ट होता है, ठीक है। आपका जो एग्ज़ाम सेंटर होता है अधिकतर तो लड़के गोवा में ही जाते हैं, लेकिन इन्होंने दूर क्लियरली मेंशन किया है, वो हो सकता है कि मुंबई में भी करवा सकते हैं, गोवा में भी करवा सकते हैं, लेकिन अधिकतर चांस आप रखो कि आपका जो एग्ज़ाम होगा वो गोवा में ही होगा, ठीक है। Applicant will be asked on the ability to written and comprehension instruction, तो इंग्लिश देखो समझ में रहो, comprehension instruction in English, English में होगा, ओरल क्वेश्चन होगा, mathematics science and general knowledge. आपके पास मैथमेटिक्स होना चाहिए, साइंस होना चाहिए, जनरल नॉलेज होना चाहिए और आपका इंग्लिश होना चाहिए, ठीक है। The medium of instruction will be English prescribe by the Indian maritime authorise in English language is the must. और ये जितने भी आपका इंटरव्यू होगा, एग्जाम होगा, वो सारा इंग्लिश में ही होगा, हिंदी का कोई चांस नहीं है। तो आप बार बार आप ये कमेंट मत कीजिएगा भैया इंग्लिश में जवाब दे सकते हैं, इंग्लिश में एग्जाम लिख सकते हैं, नहीं, सॉरी हिंदी में एग्जाम दे सकते हैं, हिंदी में ओरल का एग्जाम दे सकते हैं, नहीं, आपका इंग्लिश में ही होगा, ठीक है। तो ये क्लियरली उन्होंने मेंशन कर दिया, ठीक है। आने जाने का खर्चा आपको खुद उठाना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से देखिए सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या है इनका। बहुत लड़के ये बोलते हैं कि भैया हमने फॉर्म तो फिलअप कर दिया लेकिन हमारा एडमिट कार्ड आता ही नहीं है, हमको मेल आता ही नहीं है। तो भाई देखिए इसमें थोड़ी सी आपकी भी गलती हो सकती है और जो उनका सिलेक्शन का प्रोसीजर है वो थोड़ा अपना हट के है, क्योंकि उनका अपना कॉलेज है, अपना हिसाब से अपना मेरिट लिस्ट वो बनाते हैं, ठीक है। The right to select admit a candidate will be depend upon the selection policy. उनका खुद का अपना सिलेक्शन पॉलिसी है, वो उस हिसाब से वो कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट करते हैं। Nusi I T F trust Indian seafarer right for the selection admission reserve, वो अपने हिसाब से अपना सिलेक्शन करते हैं। Management reserve will be reject any application without reason, और कह रहे हैं कि वो आपका फॉर्म को एनी रीजन के कर अपना रिजेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि आप उनके टर्म एंड कंडीशन पर नहीं उतरोगे तो आप कर सकते हैं, ठीक है। We do not have any agent, do not have approach, इन्होंने ये बातें बोल दी है कि भाई कोई एजेंट हमारे पास नहीं है, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पर क्या बोला है, डिक्लेरेशन में बोल रहा है toward the effort will be the made the communicate with the application with the interview test and the NUSI ITF trust will not response any ability to mistake in the inform ability to communication candidate. वो बोल रहा है कि नेट के द्वारा आपका यानी इसी के द्वारा किया जाएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर इन्होंने बता दी गई है कि आपको कैसे जाना है, गैस कटिंग आपको क्या क्या सिक्स मंथ के ट्रेनिंग में आपको एम ई के जी एस के में क्या क्या चीज़ें पढ़ाया जाएगा, वो सारी चीज़ें इसमें बताई गई। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में जो मैंने आपको बताया वही यहाँ पर लिखा है कि मिनिमम आपका टेंथ और ट्वेल्थ में पास होना चाहिए किसी भी स्टैंड में, लेकिन टेंथ में आपका मैथ साइंस इंग्लिश होना चाहिए और आपका रिकग्नाइज बोर्ड से होना चाहिए। ओपन बोर्ड ये एक्सेप्ट में भी नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर इन्होंने ओपन बोर्ड की जिक्र नहीं की है। और आपका क्या होना चाहिए तो फोर्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए और English mathematics and science subject will be tenth standard, ठीक है। और यहाँ पर इन्होंने क्लियरली मेंशन किया है minimum forty percent in English tenth और ट्वेल्व स्टैंडर्ड। आपका इंग्लिश में कम से कम फोर्टी परसेंट मार्क्स होनी चाहिए। अगर आप आईटीआई किए हैं तो ये से ट्रस्ट बोला जाएगा। एज लिमिट की बात बोल रहा है कि आपकी जो एज होनी एज होनी चाहिए अठारह साल से कम नहीं होनी चाहिए और पच्चीस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, और आपके पास वैलिड इंडियन पासपोर्ट होना चाहिए और पासपोर्ट में सरनेम भी होना मैंडेटरी है, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगा कि इन्होंने इसमें कहाँ मेंशन किया है कि सरनेम ज़रूरी है, क्योंकि सरनेम के लिए दिक्कत होता है, ठीक है। मेडिकल वगैरह इन्होंने इसमें बता दिया है, सिलेबस भी उन्होंने बता दिया, ठीक है। अब देखिए नंबर बोल रहा है कि the please print from the good quality laser colour print out set the printer A four size properly printer rejected the content. बोल रहा है कि जो फॉर्म फिलअप करना है उसमें क्या करना है, तो आपको एक ए फोर साइज में सारे कॉपी जो जो हम आपको बोलेंगे उसको निकालना है और उसी को फिलअप करके सेंड करना है। अब देखिए नंबर पाँच को ध्यान से पढ़िए, बार बार आप कमेंट मत कीजिएगा, आपका भी टाइम खराब होगा, हमारा भी टाइम खराब होगा। Your passport should have be minimum two name, आपके पासपोर्ट में दो नेम होना चाहिए, एक आपका सरनेम होना चाहिए और एक गिवन नेम होना चाहिए। एग्जाम्पल दे देता हूँ, मान लीजिए मेरा नाम इरफान अंसारी है, तो मेरा इसमें दो नाम है, एक इरफान है और एक अंसारी है। तो जो अंसारी हुआ मेरा सरनेम हुआ और इरफान जो मेरा हुआ गिवन नेम हुआ। तो आपका जो पासपोर्ट होगा वो पासपोर्ट खोलिएगा, उसमें दो नाम होगा, एक सरनेम होगा एक गिवन नेम होगा। अगर आपका सरनेम में कुछ नहीं लिखा हुआ है और गिवन नेम में सिर्फ इरफान अंसारी लिखा हुआ है तो आपका ये एक्सेप्ट नहीं करेगा, आप फॉर्म नूसी का नहीं भर सकते हैं। आप एफिडेविट बनाइए, कुछ भी कीजिए, डजेंट मैटर, आप फॉर्म नहीं भर सकते हैं, ठीक है। एक और मैं नाम देता हूँ, जैसे मान लीजिए आपका नाम मिथुन कुमार यादव है, मिथुन कुमार यादव, तो आपका सरनेम क्या हो गया, यादव हो गया, और गिवन नेम क्या हो गया, मिथुन कुमार हो गया। तो कहने का मतलब है कि दो सेपरेट नेम होना चाहिए तभी आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, अदरवाइज आप फॉर्म फिलअप नहीं कर सकते हैं। इन्होंने डायरेक्ट यहाँ पर मैच कर दिया है, otherwise your form will be rejected. ये सिर्फ नूसी के लिए है, अदरवाइज आप डीजी अप्रूव किसी भी कॉलेज में फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, डजेंट मैटर। लेकिन जो नूसी का टर्म एंड कंडीशन है आ, तो वो उन्होंने अपने में बोला है कि भाई जिनका पासपोर्ट में सर नेम है और गिवन नेम है उन्हीं को हम लेंगे, अदरवाइज हम नहीं लेंगे, ठीक है।
अब चलिए नीचे आ जाते हैं। Do not application document by the mail, only short list करने बोला है do not send any draft with application. कह रहा है कि आपके साथ अभी कोई भी चीज़ें आपको पेमेंट वगैरह कुछ नहीं करनी है, बस आपको फॉर्म फिलअप करना है। और फॉर्म, फॉर्म फिलअप करने के साथ आपको क्या करना है, जो फॉर्म है उसको इस वाले एड्रेस पर, इसको क्या कीजिएगा नोट कर लीजिएगा और इस वाले एड्रेस पर आपको क्या कर देना है, फॉर्म को सेंड कर देना है, ठीक है। और देखिए यहाँ पर इन्होंने क्लियरली मेंशन किया है date and venue, venue for the interview test will be communicate only by the short list candidate through the email only. अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो आपको मेल जाएगा। Please check your inbox spam junk in the last week of September 2023। अब देखिए दोस्तों, इन्होंने क्लियरली यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, इन्होंने क्लियरली यहाँ पर मेंशन कर दिया है कि आप जो शॉर्ट लिस्ट होंगे तो आपको मेल के थ्रू इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आप अपना मेल बॉक्स चेक करते रहेंगे कब तक, तो लास्ट वीक ऑफ सितंबर, यानी लास्ट वीक ऑफ सितंबर तक आपका एडमिट कार्ड का रिलीज कर दिया जाएगा। और जो आपका टेस्ट होगा वो आपका around second week of October में आपका टेस्ट होगा। और candidate should be bring the print out of the email for the interview. कहने का मतलब है कि जब आप टेस्ट और इंटरव्यू देने जाएंगे तो जो आपका मेल आएगा ना, तो उसी मेल का प्रिंट आउट निकाल करके चले जाएंगे, तो कोई दिक्कत नहीं होगा। Those we do not receive email for interview any fill of the new form the next batch. और इन्होंने क्लियरली मेंशन किया है कि अगर आपको मेल नहीं आता है तो इसका मतलब कि आप सेलेक्ट नहीं हुए हैं, नेक्स्ट टाइम आप क्या कीजिए, ट्राई कीजिए, ठीक है। Interview test will be conduct in English language only, English language में ही होगा, हिंदी का कोई बात ही नहीं है। For the ask of the speed the preference mode of the communication will be the email. Email के द्वारा ही आपका कम्युनिकेशन होगा। Within seven day from the date of interview test candidate select the medical will be inform by the mail. आप जिस दिन एग्जाम देंगे, एग्जाम देने के बाद सात या दस दिन के अंदर में, इन्होंने सात दिन मेंशन किया, सात दिन के अंदर आपको इन्फॉर्म हो जाएगा कि आप पास हुए हैं कि फेल हुए हैं, ठीक है। और ये आपको दिया गया है कि भाई इंटरव्यू टेस्ट ट्रेनिंग सब ये है जो जुरिडिक्शन में, मुंबई जुरिडिक्शन में किया जाएगा। तो भाई चीटिंग वगैरह की कोई गुंजाइश नहीं है, तो अच्छा से आप काम कीजिएगा, ठीक है। इफ़ you identity smoking और स्मोकिंग वगैरह, इसमें गुटखा वगैरह प्रोहिबिटेड है, तो ये सब की आदत आप छोड़ दीजिए, ठीक है। अब देखिए, अब जो मेडिकल का फॉर्मेट है वो मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। मेडिकल आपको डीजी शिपिंग अप्रूव डॉक्टर से नहीं बनाना है, याद रखिएगा। आपका जो मेडिकल होना चाहिए वो डीजी अप्रूव डॉक्टर से नहीं होना चाहिए। फटाक से आप जाएंगे डीजी अप्रूव डॉक्टर से बना लेंगे, रिजेक्ट। मेडिकल का जो फॉर्मेट है वो दो है, एक आपका एमबीबीएस डॉक्टर से बनाया जाता है जो एमडी हो, ठीक है। The certificate is as registered medical practitioner MBBS और above the only on the sir. कहने का मतलब है एमबीबीएस या एमबीबीएस से ऊपर है, उन्हीं से आपको अपना बीएमआई सर्टिफिकेट बनवाना है। बीएमआई सर्टिफिकेट, बीएमआई का पूरा नाम होता है बॉडी मास इंडेक्स। वो उसमें वो क्या करेंगे तो आपका वेट लेंगे, आपका हाइट लेंगे और वेट हाइट दोनों लिख देंगे और बीएमआई आपका लिख देंगे कि आपका बीएमआई कितना है। अगर आपका बीएमआई 20 और 30 के बीच आता है तो आप एलिजिबल है, अदरवाइज आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो गलत चीज़ें मत करना। अगर आपका बीएमआई 20-30 के बीच नहीं आता है तो थोड़ा सा वेट बढ़ाओ या वेट कम करो अकॉर्डिंग बीएमआई, और तब जाकर अच्छा से बनाकर सबमिट करो, ठीक है।
और जो आपका बीएमआई सर्टिफिकेट होगा उस पर अपना फ़ोटो वगैरह चिपकाना, डॉक्टर का स्टाम्प लगेगा, फ़ोटो पर आपका स्टाम्प लगेगा, डॉक्टर का सिग्नेचर आएगा, डेट रहेगा, पासपोर्ट नंबर आएगा, सब मैं आपको बताऊंगा। और उसका कलर प्रिंट आउट करा के भेजना है, ओरिजिनल अपने पास रखना है, ठीक है। ओरिजिनल जब आप सेलेक्ट हो गए तब लेके जाना है, ठीक है। और ये सारी चीज़ें यहाँ पर है, ठीक है, अटैच रहेगा, डॉक्टर स्टाम्प फोटो रहेगा, इन्होंने क्लियरली यहाँ पर मेंशन किया। देखिए certificate issue by the an eye surgeon, और जो आपका आई वाला होगा वो आई सर्जन से बनवाना है, ठीक है। एमबीबीएस होना चाहिए और वो एमएस भी होना चाहिए, आई सर्जन होना चाहिए, यानी ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट होनी चाहिए जो ऑप्थल के होते हैं। On his her letter head with stamp, माने ले उन्हीं के लेटर हेड पैड पर आपको बनवाना है। And applicant passport number, doctor attested photo, mention the complete checkout the सारे चीज़ें यहाँ पर विदाउट एनी स्पेक्टर लेंस और फिल द कलर विजन, वो सारी चीज़ें आपको चेक करके देंगे, ठीक है। और देखिए ये मैंने आपको बता दिया कि जो आपको बीएमआई बनाना है वो एमबीबीएस डॉक्टर से बनवाना है या उससे ऊपर वाले डॉक्टर से, और आपको और जो आपका आई चेकअप करवाना है वो सर्जन से करवाना है, ठीक है। एमबीबीएस भी होंगे और वो सर्जन भी होंगे, ठीक है। और ये सारी चीज़ें हैं। और होने के बाद देखिए आपको मैं बता देता हूँ कि फॉर्मेट कैसा होना चाहिए। अब बहुत लड़के क्या करेंगे कि इसी को निकलवा के ले जाकर बनवा लेंगे, तो नहीं होगा, उन्हीं के लेटर हेड पैड पर बनवाना। तो कैसा बनवाना है, तो देखिए अब ये नहीं है कि कंप्यूटराइज आपको बनवाना है, उनका लेटर हेड पैड होगा, वहाँ पर आपका नाम लिख देंगे, यहाँ पर आपका नाम, यहाँ पर आपका पासपोर्ट नंबर लिख देंगे, यहाँ पर आइडेंटिफिकेशन मार्क लिख देंगे, और यहाँ पर ऊपर सबसे ऊपर आपका फोटो चिपका देंगे, फोटो पर स्टाम्प मार के अपना सिग्नेचर कर देंगे। और डिस्टेंट विजन हाथ से ही लिख देंगे तो चलेगा, इतना इतना आपका राइट साइड है, लेफ्ट साइड है, आप उनको दिखा दीजिए कि सर ऐसे ऐसे मेरा चेक करके आप लिख दीजिए, ठीक है। ये हो जाएगा, ठीक है। और ये ये आपको दिखाई दे रहा है, ये हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर डेट प्लेस लिख जाएगा, यहाँ पर डॉक्टर के स्टाम्प और साइन रहेगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें रहेगी, ये फॉर्मेट है, ठीक है। I should be expected after the form is uploaded on the website, ठीक है। और उसके बाद बीएमआई कैसे बनाना है, तो बीएमआई डॉक्टर का लेटर हेड पैड होना चाहिए, डॉक्टर साहब का, और वो जो होना चाहिए जनरल फिजिशियन होने चाहिए, और उन्हीं के लेटर हेड पर वो क्या करेंगे, तो यहाँ पर आपका वो नाम लिख देंगे, यहाँ पर आपका पासपोर्ट नंबर लिख देंगे, यहाँ पर आपका आइडेंटिफिकेशन मार्क। और बहुत लड़के बोलेंगे कि भाई आइडेंटिफिकेशन मार्क क्या होगा होता है, तो आइडेंटिफिकेशन मार्क का मतलब होता है कि आपके शरीर में कहीं कटा फटा का निशान है, या कहीं आपका देखिए जैसे मेरा एक आँख हो गया, आँख के नीचे तिल है, तो हम लिखेंगे a mole on left eyebrow, ठीक है, आईब्रो के मेरे नीचे थे तो लिख देंगे। और यहाँ पर आपको एक अपना फ़ोटो चिपकाना है, वो भी क्या, तो आपको पासपोर्ट साइज फ़ोटो होना चाहिए और white shirt with white background का होना चाहिए, ठीक है। और इस पर डॉक्टर साहब आपका स्टाम्प मार देंगे और अपना साइन कर देंगे, और यहाँ पर आपका एक जगह हाइट लिख देंगे, एक जगह वेट लिख देंगे, और आपका बीएमआई कितना है वो लिख देंगे। और फिर नीचे भी डॉक्टर साहब एक स्टाम्प मारेंगे, अपना साइन कर देंगे और डेट प्लेस लिख देंगे। डेट प्लेस कहने का मतलब हुआ कि जिस दिन आपका जांच हुआ उस दिन का डेट और प्लेस, माने मान लीजिए कि आपने लखनऊ से कराया तो लखनऊ, देवरिया से कराया देवरिया, सिवान से करवाया सिवान, जिस जगह से करवाया वो डेट आप लिख सकते हैं, ठीक है। ये दो चीज़ें आपको करवा लेनी है। उसके साथ साथ आपको क्या करना है, तो उसके साथ साथ ये, ये वाली फॉर्म, ठीक है, ये आपको दिखाई दे रहा है, ये वाली फॉर्म का कलर प्रिंट आउट निकलवाना है। यहाँ पर आपको सरनेम डालना है, यहाँ पर गिवन नेम डालना है, यहाँ पर डेट मंथ ईयर आप कब पैदा हुए, ठीक है, और आपका एज कितना हुआ ये डाल देना है, मेल है कि फीमेल है, टेंथ में कितना नंबर आया, मैथ में कितना नंबर आया, फिजिक्स केमिस्ट्री, अगर मान लीजिए कि फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी आपका टेंथ एक ही में है तो सबका परसेंट यहाँ पर लिख दीजिएगा, ओवरऑल परसेंट यहाँ पर डाल दीजिएगा। उसके बाद बहुत लड़के बोलेंगे कि भाई मेरा टेंथ ट्वेल्व दोनों है तो टेंथ ट्वेल्व दोनों डालो, आई टी आई है तो आई टी आई भी डालो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर इन्होंने बात किया गया है कि आप किस मीडियम से हो, तो आप इंग्लिश मीडियम से तो इंग्लिश मीडियम, और दूसरा अगर हिंदी वगैरह बांग्ला मीडियम से तो इसमें आप डालो, ठीक है, यस टिक आउट करो जिस मीडियम से हो आप। जैसे मान लो कि मैं बिहार बोर्ड से हूँ तो मैं यहाँ पर हिंदी मीडियम अपना डाल दूँगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिए, अब ये जो सेक्शन है इसको यहाँ से ध्यान से देखिए, इसको क्या करना है। वैसे मैंने वीडियो बना दिया है, जाकर आप देख लीजिए कि Nusi Maritime Academy Goa का फॉर्म कैसे फिलअप करे, आ जाएगा। पिछली बार जब आया था तो मैंने बनाया था। यहाँ पर आपको ये उन्हीं लड़कों के लिए फॉर्म फिलअप करना है जिनके पिताजी ऑलरेडी जहाज़ पर काम कर रहे हैं, यानी वो Merchant Navy में जॉब है। अगर आपके ओनली पिताजी, ब्रदर, फादर, सॉरी ब्रदर, चाचा, मामा, ताता कुछ भी है नहीं चलेगा। अगर आपके पिताजी हैं तभी आपको भरना, अगर आपके पिताजी नहीं है तो इस, इस, इस एरिया को आपको पूरा ब्लैंक छोड़ देना है, ठीक है, याद रखिएगा। मान लीजिए कि आपके अगर पिताजी ओनली आपके अगर आपके पिताजी Merchant Navy में है तो आपके पिताजी का यहाँ पर नाम लिखना पड़ेगा, उनका इंडोस नंबर, सीडीसी नंबर, किस कंपनी में काम करते हैं, उनका डेट ऑफ बर्थ क्या है और उनकी रैंक क्या है। If you endorse number यहाँ पर आपको नहीं लिखना है क्योंकि अभी ना आपके पास तो इंडोस नंबर होगा नहीं, जो एस टी सी डब्ल्यू किए होंगे उनका होगा। अब देखिए सेल्फ अटेस्टेड का मतलब क्या होता है कि आप अगर आप टेंथ का मार्कशीट है आपके पास तो टेंथ का मार्कशीट क्या करेंगे, उसका कलर प्रिंट आउट निकलवाएंगे और अपने स्कूल में लेके चले जाएंगे और प्रिंसिपल से उस पर स्टाम्प मार लेंगे और वहाँ पर साइन करवा लेंगे और वो यहाँ पर अटैच होगा, यहाँ पर आप वेरीफाई क्लिक कर देंगे। ट्वेल्व में भी क्या करना है तो उसी तरह आपको जाना है अपने कॉलेज में, वहाँ पर मार देना है स्टाम्प। अटेस्टेड को अभी आईटीआई अगर किया है तो आईटीआई कॉलेज में जाके मरवाना है, ठीक है। और यहाँ पर बोल रहा है ई फादर, अगर आपके फादर हैं तो Merchant Navy में है तो उनका डिटेल डालिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। अटेस्टेड कॉपी पासपोर्ट, अब जो पासपोर्ट है ना, पासपोर्ट को भी अटेस्टेड करवाना पड़ेगा, सिंपल वहाँ पर दिया है, देख के बोल सकते हैं। और आई सर्जन जो है और आप बीएमआई सर्टिफिकेट यस कर देंगे। और ये बोल रहा है कि इसमें कि आपको ये जो इन्फॉर्मेशन मिल रही है कि Nusi Maritime Academy Goa GP rating के लिए फॉर्म आया वो कैसे मिली है, तो एडवर्टीजमेंट द्वारा मिली है, Nusi office, Merchant Navy Goa या अदर, तो जिस साइड से मिली है आप वो साइड यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है। और ये जो सारे हैं, सारे का आपको ओरिजिनल नहीं भेजना है, सारे का कलर प्रिंट आउट भेजना है, ठीक है। सारे का कलर प्रिंट आउट भेजना है और भेजने के बाद क्या करना है, उसको एक लिफाफे में डालकर उसको क्या कर देना है, भेज देना है, ठीक है। बोल रहा है कि state the fill up of the main और बोल रहा है कि अगर आप कोई गलत फॉर्म में फिलअप करते हैं तो उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, अगर आप शॉर्ट लिस्टेड हैं तो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद इस, इस वाले फॉर्म में भी यहाँ पर भी आपको क्या करना है, आपका नाम लिखना है, आपको यहाँ पर सिग्नेचर करना है, आपके आपके पिताजी का नाम वगैरह इसमें डाल देना है, एड्रेस वगैरह। और ईमेल नंबर याद रखिए कि Email ID एकदम बढ़िया से डालिएगा क्योंकि सारा जो कम्युनिकेशन होगा सारा ईमेल में ही होगा। और यहाँ पर जितने भी फॉर्म भरिएगा सारा आपका कैपिटल लेटर में भरिएगा, ठीक है। ब्लू ब्लैक कोई भी पेन से चल सकता है, कोई दिक्कत नहीं है।
और ये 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 वाला भी फॉर्म निकालना है और यहाँ पर भी सिग्नेचर करना है और यहाँ पर भी आपको चेकआउट करना है और ये वाला छोड़ देना है सेक्शन, ये आपका ऑफिस द्वारा भरा जाएगा, ठीक है। तो ये आपको कौन कौन सा फॉर्म भरना है, ग्यारह ग्यारह पेज निकलवाना है, दस पेज भी निकलवाना है और नौ पेज भी निकलवाना है, यानी नौ दस ग्यारह पेज आपको निकलवा कर उसको फॉर्म फिलअप करके साथ उसके साथ टेन ट्वेल्व की मार्कशीट जो मैंने आपको बताया है कि कॉलेज से और अपने स्कूल से करवाना है, उसके साथ साथ आपको पासपोर्ट, पासपोर्ट में सेल्फ अटेस्ट करना है और उसके साथ साथ आपको क्या करना है तो डॉक्टर का बी एम आई सर्टिफिकेट और आई सर्जन का सर्टिफिकेट, सारे का जीरोक्स लगाना है, ओरिजिनल अपने पास रखना है। अब ओरिजिनल भेज दीजिएगा तो आपको दिक्कत हो जाएगा। वो सारी चीज़ें अटेस्ट करके लिफाफा में डालकर और Nusi Maritime Academy Goa के ऑफिस में आपको क्या कर देना है, सेंड कर देना है। अगर आपका सारा चीज़ सही रहा, अगर उनके पॉलिसी के अकॉर्डिंग आपका सारा डॉक्यूमेंट सही रहा तो आपका क्या हो जाएगा, आपको मेल आ जाएगा और मेल आएगा तो अपने एग्जाम देंगे। अब दूसरी बात मैं आपको फंडा एक बता देता हूँ, आप एंट्रेंस एग्जाम का प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो एंट्रेंस एग्जाम का प्रिपरेशन के लिए आप टेंथ लेवल का मैथ्स, साइंस, इंग्लिश और जनरल नॉलेज का प्रिपरेशन कीजिए, उसका आपका एग्जाम निकल जाएगा। दूसरी बात कि आप लड़के बोलेंगे कि भैया हमको अगर आपने कोई नोट्स वगैरह बनाया है तो प्रोवाइड करा दो, तो हम किसी भी कॉलेज का सेपरेट नाम लेके बेचना नहीं चाहते हैं। हमने जो नोट्स बनाया है वो Gp Rating and CCMC के लिए है, एंट्रेंस एग्जाम के लिए। उस बेस पर आप प्रिपरेशन करेंगे तो आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। लेकिन आपको प्रिपरेशन करना पड़ेगा, एक बेस मिल जाएगा कि हम आपको, हम भी है तो हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं दे सकते हैं कि भाई हम जो दे रहे हैं वो पढ़ के आप पास ही हो जाएंगे। हम आपको एक पैटर्न दे देंगे, सिलेबस दे देंगे कि इसके अकॉर्डिंग प्रिपरेशन कीजिए, और कोई भी दिक्कत होगा तो आपको नंबर मिल जाएगा, आप कॉल करके हमसे पूछ सकते हैं, हम आपको समझा देंगे, ठीक है। लेकिन ये सारा चीज़ चार्जेबल होगा क्योंकि उतना मेरे पास टाइम नहीं है कि मैं सारे चीज़ों आदमियों को समझा पाऊँ। तो यही एक छोटी सी वीडियो है, अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और इसमें मेरे से कोई भी मिस्टेक हुआ हो तो कमेंट करें ताकि मैं इसे सुधारूं, ताकि कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन किसी के पास नहीं पहुंचे। और एक बार फिर मैं आपको बोलता हूं कि Nusi Maritime Academy इंडिया का one of the best institute है, टॉप ए का कॉलेज है, तो इसमें एडमिशन लेना हर लड़कों की ख्वाहिश होती है। तो आप प्लीज़ इसमें ट्राई कीजिए, एडमिशन लीजिए। तो thank you so much for watching this video, thank you everyone.